आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारे सामने जो सवाल दे रखा है इसमें बोला है कि x के सापेक्ष समाकलन करो और फलन दे रखा है एक्स स्क्वायर ई की घात तीन एक्स। ठीक है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ i बराबर एक्स स्क्वायर ई की घात तीन एक्स इसका x के सापेक्ष समाकलन। ठीक है, इसको मैंने पूरे को i के बराबर मान लिया। तो देखो दो फलन आपस में गुणा में है तो खंडशः विधि से इसका समाकलन करता हूँ। खंडशः विधि से सबसे पहले मैं चेक करूंगा कि पहला फंक्शन और दूसरा फलन किसको मानना है। तो आईलेट से हम चलते हैं। आईलेट से देखो आ, ये ई तो जो है लास्ट में आएगा तो इसको तो हमेशा दूसरा फलन ही मानो। ए बराबर एल्जेब्रिक मतलब इसको मान लो आप पहला फंक्शन, इसको दूसरा फंक्शन। ठीक है, अब इसको खंडशः विधि से समाकलन करो तो खंडशः विधि से मैं आप एक बार करके बता देता हूँ। इसमें क्या होता है, पहले फलन को इस तरह रखना होता है, दूसरे फलन का x के सापेक्ष समाकलन करना होता है, फिर माइनस माइनस फिर पहले फलन का अपने को x के सापेक्ष अवकलन करना होता है, इसी तरह दूसरे फलन का x के सापेक्ष समाकलन करना होता है, फिर जो भी आता है इसमें उस पूरे का जो है x के सापेक्ष समाकलन करना होता है। इस तरह से मेरे पास पूरा समाकलन का मान आ जाता है। तो यहाँ से देखो अब इसको हल करते हैं तो i बराबर एक्स स्क्वायर को इसी तरह रखना है, ई की घात तीन का x के सापेक्ष समाकलन करेंगे तो ये आ जाएगा ई की घात तीन एक्स बटा तीन माइनस एक्स स्क्वायर का x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो दो एक्स के बराबर आ जाएगा, ई की घात तीन एक्स का x के सापेक्ष समाकलन करेंगे तो ई की घात तीन एक्स बटा तीन आ जाएगा, फिर जो बचा है उसका समाकलन x के सापेक्ष कर देंगे। अब देखो ये मेरे पास क्या बचेगा, i बराबर ये तो बच जाएगा एक्स स्क्वायर ई की घात तीन एक्स बटा तीन माइनस ये दो बटा तीन बाहर आ जाएगा, माइनस का दो बटा तीन, और जो अंदर बचा है इसमें से फिर से अपन खंडशः विधि लगा देंगे तो अंदर बचेगा देखो x को इसी तरह रखना है, ई की घात तीन एक्स इसका समाकलन करेंगे x के सापेक्ष तो ई की घात तीन एक्स बटा तीन बच जाएगा, माइनस x का अवकलन करेंगे x के सापेक्ष तो एक बच जाएगा, फिर ई की घात तीन एक्स का करेंगे समाकलन x के सापेक्ष तो ई की घात तीन एक्स बटा तीन बचेगा, फिर जो बचा है उसका समाकलन कर देंगे x के सापेक्ष। अब देखो इसको आगे हल करते हैं तो i बराबर मेरे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर ई की घात तीन एक्स बटा तीन माइनस दो बटा तीन को अंदर गुणा करते हैं तो यहाँ से मेरे पास ये पूरा माइनस बन जाएगा और ये दो एक्स ई की घात तीन एक्स और नीचे बन जाएगा नौ के बराबर, और यहाँ जब ये माइनस दो बटा तीन इससे गुणा होगा तो प्लस बन जाएगा और ये तीन बाहर आ जाएगा तो ये बन जाएगा दो बटा नौ, और ई की घात तीन एक्स का x के सापेक्ष समाकलन करेंगे तो ई की घात तीन एक्स बटा तीन बन जाएगा, और चूंकि ये जो है वो अनिश्चित समाकलन है तो एक अचर पद भी आ जाएगा। अब इसको थोड़ा सरलतम रूप में लिख देते हैं तो यहाँ से मेरे पास i बराबर आ जाएगा एक्स स्क्वायर ई की घात तीन एक्स बटा तीन माइनस दो एक्स ई की घात तीन एक्स बटा नौ, और यहाँ से आ जाएगा दो बटा सत्ताईस ई की घात तीन एक्स प्लस एक अचर पद। अब देखो आप इसको आगे हल करना चाहते हो तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें ई की घात तीन एक्स सब में है तो ई की घात तीन एक्स उभयनिष्ठ आ सकता है। इसमें से बचेगा एक्स स्क्वायर बटा तीन, इसमें से बचेगा माइनस दो एक्स बटा नौ, इसमें से बचेगा दो बटा सत्ताईस, ये बचेगा और प्लस एक अचर पद इसमें बाहर लग जाएगा। ये अपने पास दिए हुए जो फलन है उसका समाकलन का मान आ जाएगा और यही जो है अपने पास उत्तर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।